आनंद लो प्रतिदिन जीवन का में स्वागत है। हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। हमारी चर्चा का विषय था, क्या हम सचमुच बहुत व्यस्त हैं या नहीं? क्या आपकी प्राथमिकताएँ सुनिश्चित है? हम सबको अपने जीवन को टटोल कर परखना चाहिए कि क्या हम सचमुच बहुत व्यस्त हैं। और परखने के लिए सुनिए फेनिक्स में दिया गया मेरा ये संदेश। क्या आप बहुत व्यस्त हैं? आप में से कितने लोग ज्यादातर समय खुद को व्यस्त पाते हैं? आप सिर्फ ये सोचते हैं कि आप बहुत व्यस्त हैं। बाइबल में कहीं ये नहीं लिखा कि आप जाओ और व्यस्त हो जाओ। परमेश्वर के वचन हमें उपयोगी, फलदायी होना सिखाते हैं। जब आप सार्थक काम करते हैं तो आपको संतोष होता है। ये संतोष आपकी आत्मा में उतर जाता है जब आप अपने प्रयासों का अच्छा परिणाम देखते हैं। लेकिन लाख कोशिशें करने के बावजूद जब कोई परिणाम नहीं निकलता तो हमें हताशा होती है। मेरे अनुसार बहानेबाजी भी एक छलनामय होती है। प्रश्न प्रश्न ये है कि व्यस्तता को छलावा क्यों कहते हैं? चलिए एक पल के लिए हम बहानेबाजी बहानेबाजी या टाल मटोल के बारे में सोचते हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं जो जो अभी के काम को आगे के जीवन पर टालकर इसे परमेश्वर के प्रति आज्ञाकारिता मानते हैं, लेकिन इसे तब तक परमेश्वर की आज्ञा का पालन नहीं कह सकते जब तक उनके सौंपे हुए काम को करने का प्रयास कर उस काम को खत्म न कर दे। शैतान लोगों को टाल मटोल के लिए उकसाता है। हाँ, मैं वो काम काम करने वाली हूँ, बस कुछ देर में करूँगी, कुछ समय के बाद करूँगी। बल्कि ये कहना चाहिए कि जब जब मेरे पास समय होगा तब करूँगी। परमेश्वर ने एक दिन मुझसे कहा कि देखो Joyce, अच्छा मनोरथ करना आज्ञा पालन नहीं कहलाता। हमने तब तक परमेश्वर की बात नहीं मानी जब तक उसने सौंपे कार्य को पूरा नहीं किया। बहानेबाजी एक धोखा है, क्योंकि जब लोग किसी कार्य का मनोरथ करते हैं तो उन्हें लगता है कि वो कार्य उन्होंने कर दिया। मेरे अनुसार व्यस्तता भी एक धोखा है, क्योंकि जब हम सोचते हैं कि हम व्यस्त हैं तो हमें उन कामों को न करने का एक बहाना मिल जाता है जो हमें लगता है कि जरूरी है करने के लिए। काश मैं काश मैं वो कर सकती, पर मैं बहुत व्यस्त हूँ। मैं जानता हूँ मैं जानता हूँ कि मुझे वो करना चाहिए, लेकिन मैं बहुत व्यस्त हूँ। मुझे पता है कि मुझे प्रार्थना और परमेश्वर के ध्यान में समय लगाना चाहिए, लेकिन मैं बहुत व्यस्त हूँ। मुझे पता है कि मुझे सचमुच अपने बच्चों को ज्यादा वक्त देना चाहिए, लेकिन मैं व्यस्त हूँ। मुझे पता है कि मुझे खुद पर अच्छी तरह ध्यान देना चाहिए, लेकिन मैं व्यस्त हूँ। तो मैंने मिजोरी से एरिजोना तक हवाई यात्रा ये बताने के लिए की है कि ये बहाना स्वीकार्य नहीं है।
तो हमें अपनी व्यस्तता को तमगे की तरह पहनना बंद करना होगा। मैं व्यस्त हूँ। हाँ, मैं व्यस्त हूँ। ओ माँ, आपको पिछले तीन सालों से मेरी कोई खबर नहीं लगी क्योंकि मैं व्यस्त हूँ। पाँच साल से मैं दांतों की सफ़ाई नहीं करवा सकी क्योंकि मैं व्यस्त हूँ। ये बहाना चलने वाला बिल्कुल नहीं है। अगर आप इतने व्यस्त हैं कि अपनी प्राथमिकताओं का निर्धारण करने में भी असमर्थ हैं तो इसमें आपको ही सुधार लाना होगा। आप अपनी दिनचर्या बनाते हैं और आप ही उसे बदल सकते हैं। परमेश्वर ने मुझे यही बताया कि मैं अपनी दिनचर्या की शिकायत कर रही थी कि मैं बहुत व्यस्त हूँ, इतना सारा काम कोई कैसे कर सकता है, मुझे लगता है मैं पागल हो जाऊँगी। मतलब ये बात हास्यास्पद है। मैं सभी निर्धारित काम सालों से उसी क्रम से करती जा रही थी, उसी तरीके से। उस काम को करने का क्या फायदा अगर आप हमेशा उसकी शिकायत करते रहें। शुभ प्रभात चर्च। उस काम को करने से क्या फायदा जिसके लिए हमेशा मन में शिकायत का भाव हो। क्योंकि परमेश्वर ने हमें यह जन्म इसलिए नहीं दिया कि वो हमें काम सौंपकर आराम से बैठकर हमारी परेशानी का आनंद उठाए। तो जब तो जब मैं मिनिस्ट्री में थी तो लोगों की मदद का प्रयास करती और बाकी के आधे समय में अपनी दिनचर्या की शिकायत करती। एक दिन अचानक परमेश्वर ने मुझसे कहा, उस वक्त भी मेरा शिकायती कार्यक्रम चल रहा था, देखो तुमने अपनी दिनचर्या निर्धारित की है Joyce, अगर तुम्हें यह पसंद नहीं तो इसे बदल दो। मैंने कभी तुमसे वो सब करने को नहीं कहा, मैंने स्वयं ही करना शुरू किया। ठीक है, आप में से कितने कितने लोग वो काम कर रहे हैं जो परमेश्वर नहीं चाहता आप करें, जो आपको नहीं करने हैं। और इस तरह से ये तथ्य प्रकाश में आता है कि हर काम को सुचारू रूप से होने देने के लिए आपका उस काम से जुड़ना जरूरी नहीं है। उस काम को करने वाले लोग हैं, हो सकता है उनका तरीका आपसे अलग हो, लेकिन क्या हर्ज है अगर वो काम संपन्न हो जाता है। तो यहाँ कुछ तथ्यपूर्ण बातें प्रकाश में आती हैं जो कि यथार्थ है। क्या आप इसके लिए तैयार हैं? कुछ कामों से दूर रहिए, कुछ कामों से बचकर रहिए। आमीन। यूहन्ना के पंद्रहवें अध्याय की पहली आयत, सच्ची दाखलता मैं हूँ और मेरा पिता किसान है। जो डाली मुझमें है और फलती नहीं है, और जो फलती है उसे वो छांटता है ताकि और फले। तो परमेश्वर न सिर्फ हमसे फलदायी होने की आशा करते हैं, बल्कि वे चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा फलदायी बने हम, और फिर वे हमसे ज्यादा से ज्यादा सबसे अच्छे फलों की आशा रखते हैं। वे कहते हैं कि फलदायी बनने के लिए अधिक अधिक फलदायी बनने के लिए और ज्यादा से ज्यादा अच्छे फलों के लिए कटाई छटाई जरूरी है, यानी किसी चीज को छोटा करना या निकाल फेंकना जरूरी है। अगर आप एक झाड़ी या एक पेड़ की काट छाट करें तो आप सूखी टहनियों को काटेंगे या उन टहनियों को काटेंगे जो यथास्थान न होकर इधर उधर निकलती हुई हैं। पेड़ों पर परजीवी शाखाएं भी होती हैं। वे छोटी सी प्यारी प्यारी डालियां पेड़ों में नीचे की ओर उग जाती हैं और देखने में बहुत सुंदर लगती हैं, लेकिन वास्तव में वो पेड़ का आकार बिगाड़ देती हैं और उन्हें परजीवी शाखाएं कहते हैं, क्योंकि वो मुख्य पेड़ से जीवन रस लेती रहती हैं, तो इसलिए उन्हें काटना आवश्यक है। परमेश्वर ये उदाहरण देते हैं, वो स्वयं को माली तथा हमें शाखाएं कहते हैं, वो स्वयं को दाखलता कहते हैं और हमारी काट छाट समय समय पर होती रहे तभी हम अच्छे फलदायी बनते हैं। तो इसका क्या अर्थ है? इसका मतलब है कि हमें सदैव अपने जीवन की परजीवी शाखाओं को परखने और काटने छाटने की जरूरत है। हमें सदैव अपने जीवन की परजीवी शाखाओं को परखने और काटने की, छांटने की बहुत जरूरत रहती है। हम सभी के जीवन में कुछ लोग जोंक के समान होते हैं। वे हमारे साथ रहते हैं <laughs> वो हमारे साथ रहते हैं और हम पर आश्रित रहते हैं। वो लगातार हमें अपनी समस्याओं के बारे में बताते रहते हैं, हालांकि उन समस्याओं से निपटने का उनका कोई इरादा नहीं है। मैंने ये निष्कर्ष निकाला है कि चार साल तक मेरे द्वारा मदद करने के बावजूद अगर कोई व्यक्ति उस स्थिति से बाहर रहता है, क्या आज घर में कोई साक्षी है? अगर मैं चार साल तक उनकी समस्याएं सुनती रही और चार साल तक उनके लिए समाधान ढूंढकर ढूंढकर देती रही और चार साल बाद भी समस्या वहीं की वहीं है, तो इसका अर्थ यह है कि वो मदद नहीं चाहते, वो शिकायत शिकायत करना चाहते और शैतान उन्हें मेरे भाग्य के विरुद्ध प्रयोग में ला रहा है। आपको अपने जीवन की उन परजीवी शाखाओं से बहुत सावधान रहना। ये परजीवी शाखाएं वो काम वो काम हो सकते हैं जो आप गलत कारणों से कर रहे हैं। ये कुछ ऐसे काम भी हो सकते हैं जो आप किसी की नाराजगी से बचने के लिए कर रहे हैं, लेकिन इससे आपका जीवन स्थापित नहीं हो सकता। लेकिन मैं ये बात विश्वास से कहती हूँ कि अगर आपको फलदायी बनना है तो काट छाट की प्रक्रिया निरंतर करनी होगी। काट छाट तकलीफदेह होती है। अगर मैं स्वयं पेड़ की वो छोटी शाख होती और माली कैंची लेकर मुझे काटने आता, मुझे डर लगता। ज्यादातर मैं वो कैंची अपने साथ रखती हूँ, लेकिन इस यात्रा पर उसे साथ नहीं रखा क्योंकि वो वास्तव में भयानक दिखती है। खास बात यह है कि जब आप एक पेड़ को काटते हैं, उसे छांटकर संवारते हैं, तो पहले पहले वो पेड़ निर्जीव सा लगता है।
<laughs> वैसे ही अगर परमेश्वर आपके जीवन से कभी निरर्थक चीजों को काट कर निकाल दें तो आरंभ में आपको अपनी जिंदगी तबाह होती दिखेगी, लेकिन कुछ समय बाद उस पेड़ का रूप कैसे बदल जाता है। नए फल, अच्छे किस्म के फल, अच्छे आकार के फल पेड़ पर आने लगते हैं, यानी सिर्फ खूबसूरती रह जाती है। सारी जड़ता, बेकार की चीजें, निर्जीव चीजें निकल जाती हैं। लेकिन परिवर्तन, लेकिन परिवर्तन और बदलाव के समय से गुजरने के लिए आपको इच्छुक होना ही पड़ता है। कभी-कभी जब मुझे कोई महत्वपूर्ण विषय मिल जाता है तो मैं थोड़ा समय लेकर उस पर चर्चा करना चाहती हूँ। हम सभी को निश्चिंत अंतराल पर अपने जीवन की देखभाल करनी चाहिए और उन चीज़ों को काट छांट देना चाहिए जो अच्छा फल देने में असमर्थ हों। हम सभी परिवर्तन के दौर से गुजरते हैं और इसमें कोई बुराई नहीं है। कभी-कभी ये भला नहीं लगता, लेकिन परिवर्तन ही हमें नए क्षितिज पर नई उपलब्धियों के दर्शन कराता है। इसलिए परिवर्तन से मत डरिए, अपने जीवन पर भरपूर नजर डालिए और अगर आपको जरूरत लगती है तो अपनी प्राथमिकताओं को बदलकर दोबारा क्रमबद्ध कीजिए। अगर आप चीजों को बदलते हैं तो आपको इनका न सुनने वालों को ना कहना सीखना पड़ेगा। अगर दोस्त बनाने के लिए ये जरूरी हो कि कोई आप पर हावी रहे तो वो दोस्त सच्चे दोस्त नहीं होते, क्योंकि सच्चे दोस्त लक्ष्य प्राप्ति में आपकी मदद करेंगे और आप उनके लक्ष्य तक पहुंचने में सहायक होंगे, क्योंकि कोई भी एक दूसरे पर हावी नहीं होगा। जहां संबंध सच्चा होता है, भावना अच्छी होती है, वहां स्वतंत्रता हमेशा रहती है। यूहन्ना के पंद्रहवें अध्याय की चौथी आयत से लेकर आठवें आयत तक इसी प्रकार के फलदायक होने की प्रक्रिया का जिक्र है। तुम मुझ में बने रहो और मैं तुम में बना रहूं। जैसे यदि डाली दाखलता में ही न रहे तो अपने आप से नहीं फल सकती, वैसे ही तुम भी यदि मुझ में न बने रहो तो नहीं फल सकते। यहाँ बने रहने का अर्थ क्या बसना, रहना, रमना है? बिल्कुल सही। इसका अर्थ रविवार सुबह चर्च जाना और फिर पूरे सप्ताह के लिए परमेश्वर को भूल जाना नहीं है। अगर तुम इसमें अगर तुम मुझ में बने रहो का मतलब ये नहीं कि अगर तुम निराशा में मुझे पुकारो और बाकी तमाम जीवन मेरा नाम भी न लो। अगर तुम मुझ में बसे रहो और मैं तुम में बसता रहूं, तब तुम अधिक फलदायी बन सकते हो। अगर तुम मुझ में बसते हो, निवास करते हो, तो तुम जो इच्छा करो वो मैं तुम्हें जरूर दूंगा, तुम्हारी इच्छा जरूर पूरी होगी। अति सुंदर।
आठवीं आयत, जब तुम बहुत सा फल लाओ, अगर तुम्हारे जीवन में छोटी सी उपलब्धि आए तो खुद पर बहुत इतराओ मत। उन्होंने कहा, मेरे पिता की महिमा इसी में होती है कि तुम बहुत सा फल लाओ, तभी तुम मेरे चेले ठहराओगे। वो हमें ज्यादा से ज्यादा सबसे अच्छे फलों से युक्त बनाना चाहता है। आज मैं बहुत संतुष्ट हूं। कुछ, कुछ समय पहले मैंने अत्यधिक दबाव का समय झेला, मैं थक गई थी। इतने दिनों तक मैंने इतना ज्यादा काम किया था और हमें कुछ परिवर्तन करने थे। मैं अपने लिए थोड़ा ज्यादा, ज्यादा समय चाहती थी, अपने परिवार के लिए थोड़ा ज्यादा समय चाहती थी। और आखिरकार मैं उस बिंदु पर जा पहुंची जहां मैंने सोचा या तो कोई परिवर्तन हो जाए वरना मैं मिनिस्ट्री का आकार छोटा कर दूंगी, क्योंकि हर समय इधर-उधर जाना और थककर चूर हो जाना अब मेरे बस की बात नहीं है। जब मैंने कुछ चीजों को छोड़ने का निश्चय किया ताकि मेरे जीवन में संतुलन आ जाए, तो परमेश्वर ने न सिर्फ मुझे संतुलन दिया बल्कि मिनिस्ट्रों को भी बढ़ा दिया। कुछ चीजें ऐसी हैं जो आपको जरूरी लगती है, आपको आश्चर्य होगा यदि आप उनसे किनारा करें, परमेश्वर की मर्जी के खिलाफ जाने की बजाय उन्हें त्यागने की कोशिश करें, तो परमेश्वर उनके लिए दूसरा मार्ग बना देंगे, उन्हें करने का दूसरा तरीका बना देंगे, क्योंकि परमेश्वर हमारे जीवन में उजाला करने के अनेक चमत्कारी तरीके जानते हैं, लेकिन हम उनके मार्ग से हट जाते हैं। हमें ये सोचना छोड़ना होगा कि हम सब कुछ कर सकते हैं। खैर, मैं जीवन के उस पड़ाव पर पहुंची जहां मुझे लगा मैंने बहुत कुछ कर लिया। बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है, सत्तर किताबें लिख ली, फला काम किया, फला चीज संजोई। यानी मैंने अंततः सोचा कि मेरे अवकाश लेने से भला किसे शिकायत हो सकती है, और फिर मैंने सोचा आप अपने जीवन के उद्देश्य से कैसे अवकाश ले सकते हैं। ये बात कोई नौकरी छोड़ने जैसी नहीं है। तुम्हारे जीवन का उद्देश्य है जिसके लिए तुम्हें बुलाया गया और तुम्हें प्रभु की प्रेरणा मिली है और इसलिए तुम्हें बुलाया गया, तो इसके सिवा तुम क्या करोगी? डेव ने कहा ये बेकार की बात है, तुम्हें कुछ तुम्हें कुछ समझ है तुम क्या करना चाहती हो? मैंने कहा मैं तीन महीने का अवकाश चाहती हूँ, मैं कुछ मजे करना चाहती हूँ। उसने कहा Joyce, दो हफ्तों में तुम अपने सिर के बाल नोच डालोगी, एक नई मिनिस्ट्री खोलकर पचास नई चीजें शुरू कर दोगी। मुझे सिर्फ अपने जीवन में संतुलन की आवश्यकता थी और मैं परमेश्वर की शुक्रगुजार हूँ कि मुझे संतुलन मिल गया और अब मैं अपनी जीवन यात्रा में दूसरे चरण के लिए पूरी उमंग से तैयार हूँ और मुझे यकीन है कि मेरे जीवन का उत्तरार्ध जीवन के पूर्वार्ध से ज्यादा अच्छा होगा। मैंने आपको ये बताने के लिए अपना अनुभव बताया कि अपने जीवन के किसी पड़ाव पर यह सोचकर मत रुको कि मैं अपना काम कर चुकी, जो कुछ फलदायी हो सकती थी वो सब वो सब कर चुकी, तो क्या हुआ? परमेश्वर कहते हैं और अधिक फलदायी बनो, ज्यादा से ज्यादा अच्छे फलों की रचना करो। मुझे, मुझे नहीं लगता कि परमेश्वर के राज्य में हमें अवकाश लेना जरूरी है। आप अपनी नौकरी छोड़कर Yesu के काम में अधिक व्यस्त हो सकते हैं। वह यूहन्ना के पंद्रहवें अध्याय की सोलहवीं आयत, तुमने मुझे नहीं चुना बल्कि मैंने तुम्हें चुना है। हालेलुया। और तुम्हें ठहराया ताकि तुम जाकर फल लाओ और तुम्हारा फल बना रहे, कि तुम मेरे नाम से जो कुछ जो कुछ पिता से मांगो वो तुम्हें दें। अब ध्यान दीजिए, उन्होंने फलदायी होने के उत्साह को प्रार्थना से जोड़ा है। और एक चीज जो मैंने भी इसी आयत के अनुसार अपने जीवन में देखी है कि जब मैं प्रार्थना द्वारा परमेश्वर से कुछ मांगती हूँ और अगर मेरे इरादे नेक हों और फलदायी हैं तो मुझे विश्वास रहता है कि परमेश्वर मेरी प्रार्थना का उत्तर अवश्य देंगे। लेकिन अधिकतर हमारी प्रार्थना सुफल प्राप्त करने के विषय में नहीं होती, बल्कि हम कोई ऐसी चीज मांग बैठते हैं जो हमारे जीवन का रस चूस लेगी, उसे समृद्ध नहीं करेगी। ये तय करना जरूरी है कि हमारी इच्छा में ही परमेश्वर की इच्छा है और इसके द्वारा किसी की सहायता हो सकती है, परमेश्वर का प्रताप बढ़ सकता है या हमारा जीवन बेहतर हो सकता है। परमेश्वर परमेश्वर धन्य है। फल हमारे अंतर्मन को उजागर करते हैं। परमेश्वर धन्य है। हालेलुया। फल हमारे अंतर्मन को उजागर करते हैं। जो लोग आपको विश्वासी रूप में देखते हैं वो आपके अंदर क्रियाशील परमेश्वर को नहीं देखते हैं और न जान पाते हैं। आज जब आपने संदेश सुना, परमेश्वर आपके मन में क्रियाशील हैं। वे आपका हृदय बदल रहे हैं, आपकी सोच बदल रहे हैं, आपका व्यवहार बदल रहे हैं। वे आपके भीतर क्रियाशील उन परमेश्वर को नहीं देख सकते, लेकिन उनकी क्रियाशीलता का असर आपके ऊपर देख सकते हैं। इसलिए बाइबल कहती है, तुम उन्हें उनके फलों द्वारा जानोगे। इसलिए अच्छे फलदायी बनना बहुत आवश्यक है। परमेश्वर चाहता है कि आप फलदायी बने, इसलिए फलदायी बनिए। इसलिए बाइबल कहती है तुम उन्हें उनके फलों द्वारा जानोगे। इसलिए अच्छे फलदायी बनना अति आवश्यक है। आमीन। हम बहुत डर कर जीते हैं। जानते परमेश्वर साक्षात पृथ्वी गृह पर निवास करते हैं। आमीन। वो कहते हैं ना मैं तुम्हें कभी छोड़ूंगा ना कभी तुम्हें त्यागूंगा। हमें किसी चीज से डरने की जरूरत नहीं है। अगर परमेश्वर मेरे साथ है तो कौन मेरा विरोधी हो सकता है? अगर परमेश्वर मेरी तरफ है तो मुझे किस बात का डर है? आप परमेश्वर को देख नहीं सकते, लेकिन अपने जीवन पर उनका सुप्रभाव देख सकते हैं। आप उन्हें उनके फलों द्वारा जानेंगे। मेरे अनुसार मसीहों को आत्मा के फल का सबक जानना जरूरी है। उसका क्या प्रभाव पड़ सकता है, ये बात यूहन्ना पंद्रहवीं की अगली आयत में स्पष्ट है। वो जब फल के स्थायी होने की बात करते हैं तो सत्रहवीं आयत में कहते हैं, इन बातों की आज्ञा मैं तुम्हें इसलिए देता हूं ताकि तुम एक तुम एक दूसरे से प्रेम रखो। बारहवीं आयत में देखें, उन्होंने अच्छे फलदायक होने की बात खत्म की। ये मेरी ये मेरी आज्ञा है कि जब जैसा मैंने तुमसे प्रेम रखा वैसा ही तुम एक दूसरे के प्रति प्रेम रखो। आप संपदा की चिंता न करें, सिर्फ प्रेम मार्ग पर एकाग्र होकर चलें। आप अपने संस्थान में सफलता की सीढ़ियां चढ़कर एक कार्यालय के द्वार पर अपने नाम की तख्ती के बारे में व्यग्र न रहें, सिर्फ प्रेम पथ पर आगे बढ़ते जाएं। जब हम परमेश्वर की इच्छा के अनुसार कार्य करते हैं तो हमें तरक्की मिलती है। असली तरक्की परमेश्वर ही देते हैं। आमीन। ध्यान रहे कि शब्दों से ज्यादा ऊंची आवाज आपके कार्यों की होती है। अगर आपको सच की तलाश है, कभी-कभी मैं लोगों के लगातार ये बताने से तंग आ जाती हूँ कि मुझे कितना चाहते हैं, लेकिन मेरी मदद के लिए कुछ नहीं करेंगे। ओ, आप मेरे लिए अत्यंत विशिष्ट हैं, आपने मेरा जीवन बदल दिया, आप मेरे लिए क्या हैं ये बताना मुश्किल है। आपसे मुझे प्रेम है, आपसे घनिष्ठ लगती है, लगाव है। <laughs> आप मेरी मदद कर रहे हैं। कार्य शब्दों से ज्यादा जोर से बोलते हैं। शादी के दौरान आप कहते हैं मुझे तुमसे प्रेम है, लेकिन अगर आप अपने साथी की मुश्किल में साथ नहीं है, प्यार और देखभाल नहीं है, आपसे समझ नहीं है, तो क्या ये तो क्या ये प्रेम है? नहीं, ये प्रेम नहीं है। हम लोगों से प्रेम का इजहार करें, लेकिन अगर लेकिन अगर उनके लिए हमारे पास समय नहीं है तो वो उस प्रेम को महसूस नहीं करेंगे, उस प्रेम को महसूस नहीं करेंगे। लोगों को पैसों की नहीं आपकी आवश्यकता है, उन्हें आपका समय चाहिए। मेरी पोती आज सत्रह साल की, लेकिन जब वो आठ साल की थी उन्हें कक्षा में कार्य दिया गया। टीचर ने उनसे कहा कि अगर वो अपने प्रियजन को कोई उपहार देना चाहें तो वो उपहार में क्या देंगे और किसे देना चाहेंगे। और उसने आठ साल की उम्र में लिखा, मैं अपनी मैं अपनी दादी को उपहार में समय दूंगी क्योंकि वो हमेशा व्यस्त रहती हैं, हमेशा। मेरी पोती के मन में मेरी ऐसी छवि थी, मैं व्यस्त थी, व्यस्तता का तमगा लगाए फिरती थी, और चूंकि मैं व्यस्त थी इसलिए मैंने स्वयं को बचाया। आप आप सुन रहे हैं ना? क्योंकि मैं व्यस्त थी इसलिए मैंने स्वयं को उसके जीवन के प्रति अपनी जिम्मेदारी से मुक्त रखा। यहां उपस्थित कितने लोग अपने बच्चों से अच्छे संबंध बनाना चाहते हैं? यहां कितने लोगों के कितने लोगों के छोटे बच्चे हैं जिनसे आप आशा रखते हैं कि वो बड़े होकर आपसे दोस्ती करेंगे? जरा सोचिए, ये तब तक संभव नहीं हो सकता जब तक आप अभी से उनको समय देना शुरू न कर दें। मैं नहीं चाहती कि बड़े होकर मेरा कोई नाती पोता मुझसे मिलने नहीं या मेरी परवाह न करे। मुझे फूलों की सुगंध का बहुत सा आनंद लेना है, लेकिन अगर अभी अपने जीवन में मैं उन्हें थोड़ा समय नहीं देती तो मैं उनसे कभी भी अच्छे संबंध नहीं बना पाऊँगी। जैसा हम बोते हैं वैसा ही वैसा ही हम काटते हैं। हो सकता है मैं एक सामान्य दादी जैसा व्यवहार न करती हूँ। कल रात हमने तय किया था कि संसार की कसौटी पर खरा उतरने के लिए हमारे काम का ढंग सामान्य लोगों की तरह हो, ये जरूरी नहीं है। कभी-कभी मेरी पोती जो अब सत्रहवें वर्ष में है, स्वयं को मेरे नजदीक पाती है क्योंकि मैं सार्थक काम करती हूँ, मैं उपयोगी हूँ, मैं उसे अपने कार्य में शामिल करूँगी। हो सकता है मुझे अपने सामने का कार्य छोड़कर दूसरे कार्य में लगना पड़े, लेकिन मैं उसे शामिल शामिल करती हूँ। पिछली यात्रा के दौरान हम उसे अपने साथ भारत ले गए। उसने अपनी पढ़ाई और अपने स्कूल के लिए समुचित प्रबंध किया और हमारे साथ भारत आई। वो वहां जाना चाहती थी। मुझे इतना अच्छा लगा कि जब हम वहां रात धार्मिक सभाएं होती, तरह-तरह के लोग होते और मैं अपने हृदय का संदेश देती जिसे अनुवाद द्वारा समझाया जाता। और जब मैं मन से नीचे उतरती तो वो मेरे इंतजार में वहां खड़ी होती। वो मुझसे चिपक कर कहती, कमाल हैं आप, आप तो कमाल हैं। मुझे यकीन है कि आप दूसरों की परवाह करते हैं। अगर आपने Yesumasi को अपने उद्धारक के रूप में स्वीकारा है तो आपको दूसरों की भी परवाह होनी चाहिए, क्योंकि वे आपके भीतर निवास करते हैं। तो मैं आपको अपने प्रचार बजट में सहयोग के लिए आमंत्रित करती हूँ। अपने से परे जाकर दूसरों की सहायता करना सबसे महान काम है। आप संसार के दूसरे छोर में रहने वाले किसी भूखे बच्चे को खाना खिला सकते हैं, किसी को घर दे सकते हैं, कपड़े दे सकते हैं, उनका जीवन बदल सकते हैं। तो सारे संशय त्याग दीजिए और विश्वास का एक कदम बढ़ाकर विश्व प्रचार से जुड़ जाइए, जो कि हमारा प्रयास है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।